नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का fast study planner YouTube channel पर। साथियों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने Haryana police constable जीडी भर्ती 2021 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। देखिए, इस वीडियो के माध्यम से आपको Haryana police constable जीडी भर्ती 2021 के विषय में जानकारी दी जाएगी। यदि आप इस वीडियो में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। देखिए, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको इसके सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बताएंगे। देखिए, ये नोटिफिकेशन 30/12/2020 को जारी हुआ है, यानी 30 दिसंबर को ये जारी हुआ। इसकी ऑनलाइन फॉर्म भरने की जो स्टार्टिंग डेट है वो 11 जनवरी है, यानी 11 जनवरी 2021 से आप इसका ऑनलाइन फॉर्म भर पाएंगे और 10 फरवरी इसकी लास्ट डेट है। इसकी फ़ीस डिपॉजिट करने की लास्ट डेट 13 फरवरी है। चलिए बात कर लेते हैं इसके और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स पर। तो इसमें जो वैकेंसी निकली हुई है दोस्तों, टोटल वैकेंसी इसमें 7,298 वैकेंसी पर ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है। और इसकी अलग अलग वैकेंसी देखिए यहाँ पर detailed post and qualification police department Haryana, 5500 post of male constable general duty. तो ये 5500 पोस्ट तो लिख दी हैं पुलिस कांस्टेबल मेल की जीडी के लिए, 1100 पोस्ट लिख दी हैं फीमेल कांस्टेबल जीडी के लिए और 698 post female constable for HAP Durga first के लिए निकली हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन दोस्तों, इसमें सिंपली आपने ट्वेल्थ पास की हो, यानी आप बारहवीं पास हो और टेंथ में मैट्रिक में आपके पास हिंदी या संस्कृत में से कोई एक सब्जेक्ट होना चाहिए, तो आप इसका फॉर्म फिल करने के लिए एलिजिबल हैं। बात कर लेते हैं इसकी हाइट की। इसकी हाइट 170 सेंटीमीटर जनरल कैंडिडेट के लिए है और 83 से 87 के बीच आपकी चेस्ट होनी चाहिए और 4 सेंटीमीटर का एक्सपेंशन होना चाहिए। और सभी कैटेगरी के लिए इसमें हाइट ली है 168 सेंटीमीटर। जनरल कैटेगरी के अलावा उनकी चेस्ट होगी 81 से 85 सेंटीमीटर और 4 सेंटीमीटर का फुलाव होना चाहिए। मेल की हाइट दोस्तों इसमें 170 है, लेकिन फीमेल के लिए है इन्होंने 158 सेंटीमीटर और अदर कैटेगरी की जो फीमेल है उनकी हाइट 156 सेंटीमीटर है। फिजिकल मेजरमेंट आपका क्वालिफाइंग नेचर का होगा। 18 से 25 साल के बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और आपकी जो उम्र होगी वो 1 दिसंबर 2020 से आपकी उम्र का कैलकुलेशन होगा, यानी कि आप 1 दिसंबर 2020 को 18 से 25 साल के बीच में होने चाहिए।
कैटेगरी वाइज इसमें रिलैक्सेशन भी मिलेगा, उम्र में जितना मिलता है सभी आपको पता होगा। देखिए जनरल का तो अट्ठारह से पच्चीस है, ओबीसी को तीन साल का मिलता है, एससी एसटी को पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलता है, तो वो इसमें अप्लाई हैंगे। और देखिए पे स्केल इसका इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ के बीच में, यानी लेवल थ्री का ये जॉब है, जो कि सभी पुलिस कांस्टेबल लेवल थ्री में ही आते हैं सभी स्टेट के। एप्लीकेशन फ़ीस इसमें आपकी जनरल वालों की सौ रुपये है, जो फीमेल हरियाणा की है उनकी पचास रुपये है। S C S S C B C E W S Haryana state वालों की पच्चीस रुपये और फीमेल की तेरह रुपये इसमें फ़ीस है। और दोस्तों ये एक्स सर्विस मैन जो है हरियाणा के, उनकी कोई फ़ीस नहीं है। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं इसके और पॉइंट्स पर। देखिए इसमें जो क्राइटेरिया है of selection selection examination and syllabus, knowledge test, जो रिटर्न का वेटेज होगा वो अस्सी परसेंट वेटेज रिटर्न का होगा इसमें। देखिए the detailed process of knowledge test shall be as follow. All candidates shall have to undergo a knowledge test of eighty marks comprising of objective type multiple choice question. देखिए अस्सी नंबर का इसमें आपका नॉलेज टेस्ट होगा, यानी कि रिटर्न होगा ऑब्जेक्टिव टाइप। इसमें क्या होगा, the knowledge test shall be of the objective type having hundred question. इसमें आपके हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप। एक question zero point eight zero marks का होगा और नाइन्टी मिनट्स आपको इसके लिए मिलेंगे, यानी नब्बे मिनट, डेढ़ घंटा आपको मिलेगा। एक क्वेश्चन जीरो पॉइंट एट मार्क्स का होगा और सौ क्वेश्चन आपके टेस्ट में आएंगे। इसे बी लैंग्वेज आपका पेपर होगा, यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपका पेपर होगा ये। देखिए इसमें पेपर में आपके में the test paper shall in shall include question of general studies, यानी जीएस आएगी, जनरल साइंस आएगी, current affair, reasoning, mental aptitude, numerical ability, agriculture, animal husbandry, other relevant field, trade ETC. There shall be ten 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 question आपके कंप्यूटर से रिलेटेड भी होंगे इसमें दोस्तों, जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का होगा ये पेपर। इसमें साथियों रिटर्न में वैकेंसी का सात गुना बच्चे क्वालिफाई किए जाएंगे फिजिकल के लिए। और आपका जो फिजिकल होगा, मेल के लिए ढाई किलोमीटर की रेस होगी बारह मिनट में, फीमेल के लिए एक किलोमीटर की रेस होगी छः मिनट में, एक्स सर्विसमैन के लिए एक किलोमीटर की रेस होगी पाँच मिनट में।
इसके अलावा दोस्तों इसमें बात करते हैं इसके और देखिए इसमें आपको एडिशनल क्वालिफिकेशन यानी 80 परसेंट वेटेज तो होगा आपके रिटर्न का और 10 परसेंट वेटेज होगा आपका एडिशनल क्वालिफिकेशन का। तो देखिए एडिशनल क्वालिफिकेशन में क्या होगा, यदि आपने कांस्टेबल के लिए एजुकेशन में आप ग्रेजुएश ग्रेजुएशन की डिग्री आपने की है तो आपको चार मार्क्स मिलेंगे। यदि आपने पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री की है तो आपको तीन मार्क्स मिलेंगे। यानी आपने B A B S C B com किया है तो चार नंबर आपको मिलेंगे और यदि आपने M A M S C M com किया है तो तीन नंबर आपको मिलेंगे। इसके अलावा यदि आपके पास एन सी सी का सर्टिफिकेट है तो उसके लिए तीन नंबर मिलेंगे। ए सर्टिफिकेट वाले को एक नंबर, बी सर्टिफिकेट वाले को दो नंबर और सी सर्टिफिकेट वाले को तीन नंबर। इसके अलावा दोस्तों नब्बे परसेंट हुआ, दस परसेंट वेटेज मिलेगा मिसलेनियस। देखिए जैसे कि पाँच नंबर, देखिए ये पाँच नंबर आपको मिलेंगे यदि आप सॉरी दस परसेंट का जो ये वेटेज है इसमें पाँच नंबर आपको मिलेंगे यदि आप shall be given a neither of applicant no person among the applicant father mother brother Haryana state government. देखिए यदि आप हरियाणा स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट या किसी अदर स्टेट में नौकरी करते हैं आपके फादर, तो आपको पाँच परसेंट मिलेंगे और पाँच परसेंट आपको पाँच मार्क्स आपको तब मिलेंगे जब यदि आप एक विधवा हैं या फर्स्ट पर्सन और सेकंड चाइल्ड हैज़ डाइड, यदि आपका आपके फादर के फर्स्ट और सेकंड चाइल्ड ख़त्म हो गए थे तो उस हिसाब से आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों ये सभी हैं। और एक्सपीरियंस केस में आपको आठ नंबर मिलेंगे यदि आप कहीं पर जॉब करते हैं पहले से ही उस रिलेटेड ट्रेड में। एक साल का जीरो पॉइंट फाइव मार्क मिलेगा, अधिकतम सोलह साल के आपको आठ नंबर मिल सकते हैं। तो ये नोटिफिकेशन देखिए इसमें आपका एग्ज़ाम शेड्यूल जो है वो द एग्जामिनेशन आपका जो सीबीटी होगा वो 27 मार्च 2021 को और 28 मार्च 2021 को, यानी 27 और 28 मार्च 2021 को आपका रिटन की परीक्षा होगी इसमें। तो इस नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड कर लीजिए हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन की वेबसाइट से और इसे पूरा पढ़कर तब फॉर्म अप्लाई कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल Fast Study Planner को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।